सबसे पहले हम इसकी फिलिंग का काम करेंगे जिसके लिए आपको जो अज़ा चाहिए वो हैं दो खाने के चम्चे हरा धनिया, चार खाने के चम्चे पौदीना, छे हरी मिर्चे, डेर केलो आलू, दो चमच लाल मिर्च पाउडर, एक खाने का चम्चा सफेज जीरा, एक खान अज़ा धनिया, हरी मिर्चे, पौदीना काटके और इसको ब्लेंडर में डाल के चॉप कर लेंगे जिस मिनट के बाद जब वो अबल जाएं तो इनका चिलका उतार लेंगे अब हम अच्छी तरह इनको मैश कर लेंगे अब इसमें हम दो खाने की चम्ची लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून सफेज जीरा, एक टेबल स्पून साबुद धनिया और देर चम्ची नमक डाल लेंगे मुसे की पटी बनाने के लिए जो हमें अध्जा चाहिए वो हैं धाई कप मैदा, आदा कप घी, एक चम्ची नमक, एक चम्ची जीरा और पानी बराए जरूरत एक बोल में हम धाई कप मैदा और आदा कप घी डालेंगे, एक चम्ची नमक, एक चम्ची जीरा और पानी बराए जरूरत में लाके मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह जब यह गुंच जाए तो इसकी रोटी बेल लेंगे, और रोटी को दरम्यान से आदा करके अंदर फिलिंग भरके राप कर लेंगे गरम तेल में इनको डीप फ्राइ कर लेंगे जब पूरी तरह तल जाएं तो इनको निकाल लेंगे प्राइ